Hello everyone, welcome to study I Q. Study I Q के इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाऊंगा भारत सरकार ने एक मधुक्रांति पोर्टल लॉन्च किया है। इस पोर्टल के क्या मायने हैं, भारत में शहद उत्पादन कितना होता है, क्या उसमें पॉसिबिलिटीज़ हैं, पोटेंशियल है, इस क्षेत्र में क्षमता कितनी है, आइए इसको स्टडी करते हैं डिटेल में। सो, मधुमक्खी पालन जो होता है, जिसे हम बी कीपिंग बोलते हैं, इसके लिए एक वर्ड होता है और वो होता है एपीकल्चर। एपीकल्चर एपीकल्चर मतलब जब हम मधुमक्खियों को पालते हैं, ये पूरी प्रैक्टिस यानी कि मैनेजमेंट, प्रबंधन, मधुमक्खी रखना, पालना, उससे रिलेटेड जितनी भी गतिविधियां हैं सबको मिलाकर एपीकल्चर कहा जाता है। मधुमक्खी पालने से क्या फ़ायदा है? क्या मधुमक्खी से सिर्फ शहद मिलता है या कुछ और भी मिलता है? शहद होता क्या है? शहद होता है फ्लावर्स का नेक्टर। जो हमारे फूल होते हैं फ्लावर, उनका नेक्टर, उसे शहद कहते हैं। मधुमक्खियां तो सिर्फ उसे इकट्ठा करती हैं। और हमें जब मधुमक्खी हम पालते हैं तो हमें सिर्फ शहद ही नहीं मिलता, और बहुत सारे कमर्शियली वायबल प्रोडक्ट मिलते हैं। जैसे हमें बीज वैक्स मिलता है जिससे दवाइयाँ बनती हैं, जो कॉस्मेटिक्स बनते हैं, कई सारे दूसरे तरह के इंडस्ट्रीज़ हैं जिसमें बीज वैक्स यूज़ होता है। हमें propolis, royal jelly, honey comb, bee venom, ये सारे प्रोडक्ट मिलते हैं और इन सब की कमर्शियल इंपॉर्टेंस है, राइट। तो मधुमक्खी पालन एक काफ़ी प्रॉफिटेबल इंडस्ट्री है। इसमें इनिशियल इन्वेस्टमेंट भी कम होती है। अगर आपको मान लीजिए खेती करनी है, आपको एक बहुत बड़ा ज़मीन का टुकड़ा चाहिए, भूभाग चाहिए, लेकिन अगर आपको मधुमक्खी पालन करना है तो इसमें इनिशियल इन्वेस्टमेंट कम होती है। तो क्या कारण है भारत में मधुमक्खी पालन अपनी क्षमता तक नहीं पहुंच पा रहा है? तो इसके पीछे क्या रीजंस हैं? सबसे बड़ा रीज़न ये है कि नॉलेज की कमी होना। लोगों को पता ही नहीं है कि मधुमक्खी पालन इतना प्रॉफिटेबल हो सकता है, किस तरह से करना चाहिए, उसकी साइंटिफिक नॉलेज, उसकी टेक्निकल नॉलेज, इन सब का अभाव है। इस कारण से आ, हम मधुमक्खी पालन में अपनी क्षमता तक नहीं पहुंच पा रहे हैं। हालांकि अभी भी भारत में बहुत सारे किसान मधुमक्खी पालन करते हैं, लेकिन जो क्षमता है उससे काफ़ी कम है। तो अभी अभी पीछे क्या हुआ था, लगभग तीन महीने पहले, दिसंबर की बात है, जो सी एस ई है यानी centre for science and environment Bharat सरकार का, उसने भारत की विभिन्न जो कंपनियां हैं जो शहद बेचती हैं बाज़ार में, उनकी मार्केटिंग करती हैं, उनके विज्ञापन देती हैं, जिनके भी हनी आते हैं उन पे रिसर्च करवाया, राइट, एक टेस्ट करवाया कि जो हनी है वो कितना प्योर है। क्योंकि भारत सरकार को बहुत सारे इस तरह के बहुत सारे प्रमाण मिले, प्रूफ मिले कि जैसे कि उनमें एडल्ट्रेशन हो रहा है। चाइना से सस्ता सिरप लेकर, जो शुगर सिरप है वो हनी में मिला दिया जाता था और उसे शहद बोलकर बेचा जाता था।
इनफैक्ट भारत की बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां जो पिछले 100-200 साल से काम कर रही हैं, सब में शहद जो है वो एडल्ट्रेटेड पाया गया। दो तीन को छोड़कर, सफोला और दो तीन और हैं उनको छोड़कर बाकी सारी कंपनियां हैं, सबका शहद एडल्ट्रेटेड पाया गया। सो हनी में या तो सिंथेटिक शुगर सिरप मिलाया जाता है जो चाइना से आता है, या सी फोर शुगर यानी केन शुगर जो गन्ने से बनती है चीनी, और सी थ्री शुगर यानी राइस शुगर, इन सबको मिलाया जाता है। न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस टेस्ट सरकार ने यूज़ किया था। और आप देख सकते हैं यहाँ पे डाबर, झंडू, बैद्यनाथ वगैरह जो बड़े बड़े ब्रांड हैं उन सबका शहद हनी टेस्ट को फेल कर गया था, राइट। आगे बढ़ने से पहले आपको मैं मधुक्रांति पोर्टल बताऊं, पहले हम एपीकल्चर के मधुमक्खी पालन के बारे में कुछ और तथ्य देखते हैं। भारत में लगभग 20 करोड़ बी कॉलोनीज़ की क्षमता है, लेकिन है सिर्फ मुश्किल से 34 लाख। तो आप देख सकते हैं 20 करोड़ यानी 200 मिलियन हमारी पोटेंशियल है, 200 मिलियन बी कॉलोनीज़ की, लेकिन जो पालन होता है वो सिर्फ 34 लाख का होता है, यानी कितना बड़ा उद्योग हो सकता है ये मधुमक्खी पालन भारत में। जब जो हम किसानों की आय दुगनी करने की बात करते हैं, भारत सरकार का लक्ष्य है कि 2022 तक किसानों की आमदनी दुगनी हो जाएगी, लेकिन किसानों की आमदनी तब तक नहीं बढ़ सकती जब तक वो एलाइड एक्टिविटीज़ में ना आए, राइट। अगर सारे, बहुत सारे किसान हैं वो अगर सिर्फ चावल या गेहूं ही उगाते रहेंगे, मिक्स्ड क्रॉपिंग नहीं करेंगे, एलाइड एक्टिविटीज़ नहीं करेंगे, तो वो प्रॉफिटेबल बिजनेस नहीं रहेगा। एक सरकार ने कमेटी बनाई थी, बी कीपिंग डेवलपमेंट कमेटी, जिसके हेड थे विवेक देवरॉय। इस कमेटी के ये रिकमेंडेशन थे कि भारत में 200 मिलियन बी कॉलोनीज़ की पोटेंशियल है और सिर्फ 34 मिलियन बी कॉलोनीज़ हमारे पास हैं। भारत में जो शहद उत्पा शहद उत्पादन है वो भी रिलेटिवली कम है। खैर अभी आज की बात करें तो हम दुनिया के टॉप फाइव कंट्रीज़ में आ गए हैं। आ, हम जो शहद उत्पादन है हनी प्रोडक्शन के मामले में, पहले भारत में कुछ ही राज्यों में शहद उत्पादन होता था, आंध्र प्रदेश, राजस्थान में भरतपुर में बहुत ज़्यादा होता है, यूपी में, हरियाणा में, लेकिन अब बहुत सारे राज्य हैं जिनमें हनी कीपिंग की जा रही है, एपीकल्चर किया जा रहा है। भारत में जो हनी कंजम्पशन की बात करें, क्या भारत के लोग शहद खाते हैं? नहीं, बहुत ज़्यादा नहीं। इसका कारण यह है कि हमारा जो कल्चर है उसमें हमारे जो डेली भोजन है उसका पार्ट शहद नहीं होता, इसलिए भारत में शहद का सेवन नहीं होता। भारत में शहद इस्तेमाल होता है ज़्यादातर सिर्फ दवाइयों के अंदर, दवाइयों में, फार्मास्यूटिकल्स में। लेकिन आजकल ये इंडस्ट्री ग्रो करने लगी है क्योंकि कन्फेक्शनरी हैं, बिस्किट हैं, कैंडीज़ हैं, बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं इस तरह के जो प्रोसेस प्रोडक्ट्स हैं उनमें हनी का इस्तेमाल हो रहा है। फिर जो हम लाइफस्टाइल या हेल्थ बेस्ड प्रोडक्ट आजकल कंज्यूम कर रहे हैं तो उसमें ब्रेकफास्ट वगैरह में जो आज के मॉडर्न यूथ हैं वो ब्रेकफास्ट में जैसे ब्रेड वगैरह पर लगाकर हनी खाने लगे हैं। तो इन सब में और आयुर्वेद के जो दवाइयाँ होती हैं, बहुत सारी आयुर्वेद की दवाइयाँ हैं जो शहद के साथ ली जाती हैं, इस वजह से शहद का इस्तेमाल भारत में बढ़ रहा है। सो भारत की जो जनता है उसमें जो शहद के बेनिफिट हैं उनकी बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं है कि शहद खाना इतना स्वास्थ्य के लिए अच्छा क्यों है, और हमारी जो डाइट है उसमें भी इसका इस्तेमाल नहीं किया जाता। इसका इस्तेमाल भारत में सिर्फ दवाइयों में किया जाता है ज़्यादातर। अगर आप दूसरे कंट्रीज़ देखें, यूरोप के कंट्रीज़, अमेरिका वगैरह, तो वहाँ पे जो हनी है वो बहुत कॉमनली डाइट के साथ खाया जाता है। तो भारत की जो मार्केट है पूरी शहद की, उसमें कुछ ग्रोथ ड्राइवर्स हैं, यानी ग्रोथ ऊपर जाएगी। तो जैसा मैंने बताया, एक तो हमारी फूड हैबिट अब चेंज हो रही हैं, हम हेल्थ और वेलनेस फूड की तरफ जा रहे हैं, तो शहद का सेवन ज़्यादा होने लगेगा। दूसरा, हमारी जो परंपरागत दवाइयों का व्यापार है वो भी बढ़ रहा है, आयुर्वेद दवाइयों का व्यापार बढ़ रहा है और आयुर्वेद दवाइयों में शहद का इस्तेमाल किया जाता है, इसलिए भी इसका सेवन बढ़ेगा। और हनी का इस्तेमाल baked product, confectionery, chocolate, candy, biscuits, कई तरह के बेवरेजेस, मिल्क प्रोडक्ट्स वगैरह में भी हो रहा है। भारत, अगर मैं बात करूं financial year 18 food and agriculture organisation database के मुताबिक भारत दुनिया में आठवें नंबर पे था शहद उत्पादन में और चाइना नंबर वन पे है। भारत में चौंसठ हज़ार टन शहद का उत्पादन हुआ था और चाइना में पाँच सौ इक्यावन थाउजेंड टन यानी पाँच लाख टन। आज अगर मैं इंडिया की बात करूं तो जो हमारे कृषि मंत्री हैं नरेंद्र सिंह तोमर, उनके मुताबिक आज भारत में एक दशमलव दो लाख शहद का उत्पादन हो रहा है और भारत दुनिया के टॉप फाइव कंट्रीज़ में आ चुका है। यूपी, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, जम्मू कश्मीर, आंध्र प्रदेश वगैरह ये सब कुछ राज्य हैं जहाँ पे शहद उत्पादन बहुत ज़्यादा होता है। लेकिन आज भी भारत में जो लोग जो लोग मधुमक्खी पालन करते हैं उनके सामने कुछ चुनौतियाँ हैं, जैसे साइंस और टेक्नोलॉजी की कमी, ट्रांसपोर्ट की कमी, quality assurance, packaging, branding, testing, organic certification मिलना शहद के लिए, मिनिमम सपोर्ट प्राइस मिलना, ये सब कुछ चैलेंजेस हैं जो भारत को ओवरकम करने हैं। अब आते हैं मधुक्रांति पोर्टल। आपने एक sweet revolution का नाम सुना होगा। भारत में स्वीट sweet revolution मतलब ये है कि हमें हनी प्रोडक्शन को बढ़ाना है और भारत में जितना भी शहद उत्पादन होता है उसका लगभग 50% हम एक्सपोर्ट करते हैं, वो हम निर्यात करते हैं। तो अगर एक लाख टन शहद उत्पादन हो रहा है तो पचास हज़ार टन हम उसका एक्सपोर्ट कर रहे हैं, उसका निर्यात कर रहे हैं। मधुक्रांति पोर्टल शुरू करा है National Bee Board ने, राष्ट्रीय मधुमक्खी बोर्ड। और राष्ट्रीय मधुमक्खी बोर्ड जो है ये हमारे एग्रीकल्चर और फार्मर वेलफेयर मिनिस्ट्री के अंडर काम करता है और national bee keeping and honey mission के तहत ये मधुक्रांति पोर्टल स्टार्ट किया गया है। तो मधुक्रांति पोर्टल शुरू क्यों किया गया है? क्योंकि जो भी मधुमक्खी पालन से जुड़े हुए लोग हैं, चाहे जो मधुमक्खी पालते हैं, जिन जो शहद लेकर आते हैं, हमें बेसिकली क्या करना है, शहद को ट्रेस करना है कि शहद कहाँ से आया। हमने देखा कि जब सरकार ने टेस्ट करवाया था तो बहुत सारा शहद नकली निकला। तो अब सरकार ये चाहती है कि जितने भी लोग हैं शहद के जो व्यापार है, शहद उद्योग से जुड़े हुए, उन सबका पंजीकरण किया जाए। तो सबको पंजीकृत करवाने के लिए ये पोर्टल स्टार्ट किया गया है। इससे एक तो पारदर्शिता आएगी, सबसे पहले ट्रांसपेरेंसी आएगी। दूसरा, शहद की जो गुणवत्ता है, जो क्वालिटी है, वो हम सुनिश्चित कर पाएंगे, क्योंकि हमें पता होगा शहद का जो सोर्स है वो क्या है, उसका उद्गम कहाँ से हो रहा है, वो ट्रेस कर पाएंगे। तो मधुक्रांति पोर्टल इसलिए स्टार्ट किया गया है। और इसमें जितने भी लोग हैं, चाहे वो मधुमक्खी पालन कर रहे हैं या उत्पादन कर रहे हैं, सेल कर रहे हैं, मार्केटिंग यानी विपणन श्रृंखला, आपूर्ति श्रृंखला, सप्लाई चेन का हिस्सा है, सबका यहाँ पे डेटाबेस तैयार किया जाएगा। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन और ट्रेसेबिलिटी सिस्टम से हमें ये सुनिश्चित करने में मदद मिलेगी कि जो क्वालिटी और सोर्स है हनी का वो एकदम सटीक है और उसका एडल्ट्रेशन यानी विशुद्धिकरण नहीं हो रहा। और जो पब्लिक है उसको भी जब एक बार पता चलेगा कि जब पब्लिक भी एक पीस ऑफ माइंड में रहेगी कि जो शहद हम खा रहे हैं वो अच्छी क्वालिटी का है, तो फिर उसका उसका कंजम्पशन, उसका सेवन भी बढ़ेगा और पूरा जो हनी हमारा उद्योग है भारत में वो भी धीरे धीरे और ज़्यादा बढ़ेगा। इसके अलावा एक हनी कॉर्नर भी होंगे। हनी कॉर्नर क्या है? नाफेड आप जानते हैं, जो भी हमारे कृषि उत्पाद हैं, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स, उनकी मार्केटिंग करता है, उनको सेल करता है नाफेड। और नाफेड के स्टोर होते हैं बहुत सारे। तो नाफेड का कोई भी स्टोर है वहाँ पे एक कोना बनाया जाएगा जिसको हनी कॉर्नर कहा जाएगा। ये डेडिकेटेड कॉर्नर होगा जहाँ पे हनी और हनी से जुड़े हुए प्रोडक्ट्स जो हैं वो सेल किए जाएंगे। इससे हनी की सेल जो है वो पूरे इंडिया में बढ़ेगी। तो ये भी एक नया इनिशिएटिव है हनी कॉर्नर, नाफेड के द्वारा ये स्टार्ट किया गया है। नाफेड के 200 से ज़्यादा स्टोर्स में हनी कॉर्नर अब सेटअप किए जाएंगे। और नाफेड एक ऑर्गेनाइजेशन है जो 1958 में बनी थी और ये सबसे ज़्यादा इंडिया में एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स को मार्केट करती है और सेल करती है। तो ये था हमारा कंप्लीट वीडियो मधुक्रांति पोर्टल के बारे में। आई होप भारत में शहद उद्योग और इससे जुड़ी समस्याएं, चैलेंजेस, चुनौतियां और अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में मैं आपको अच्छे से बता पाया। study iq देखते रहिए दूसरे ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए। Thank you for watching.